दोस्तों, stock market है कैसी जगा है, जो सभी को पैसा कमाने की बराबर opportunities देता है, और एक सी opportunities होने के बावजूद भी, बहुत ही कम लोग इसका फायदा उठा कर profit कमा पाते हैं, और majority लोग या तो बहुत ही कम profits कमा पाते हैं, या फिर loss में रहते हैं, लेकिन आखिरकार लोग इसी क् करते हैं, जिसके वज़े से वो लोग बहुत ही कम profit कमा पाते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही amazing book, how to avoid loss and earn consistently in stock market के कुछ बहुत ही important lessons के बारे में discuss करेंगे, और एक beginner से लेके advanced level के investor के लिए भी, ये एक बहुत ही amazing book है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, कि वो जादा knowledge तो होती नहीं है, तो ऐसे लोग अपने brokers या फिर किसी stock market guru के tips and recommendations को blindly trust कर लेते हैं, और अपने customers को attract करने के लिए वो कुछ fancy words का use करते हैं, जैसे कि हम लोग आपको free stock recommendation देंगे, और कब कि share को खरीदना और बेचना है, इसकी free service provide करेंगे, लेकिन वो लोग सिर्फ य ये चाते हैं कि आप जादा से जादा shares को खरीदो और बेचो, ताकि उन्हें brokerage मिले, और अब जिस broker के through भी invest करते हो, दिन बर में आपको उससे बहुत सी emails मिलती होंगी, कि आज ये stock इतना percent उपर गया, पलाना stock इतना percent crash हो गया, best shares to buy, best shares to sell, वगेरा वगेरा, और वो लोग कभी long term investing की बात करेंगे ही नहीं, क्योंकि अगर लोग stocks को hold करके बैठे रहेंगे, तो उस broker को कोई फायदा हो गई नहीं, so as a smart investor, आपको अपना फायदा सोचना है, ना कि अपने broker का, और दूसरी गलती लोग करते हैं, कि वो लोग stock market से रातो रात अमीर होना चाते हैं, इस involved हो जाते हैं, अगर आप intraday trading से एक दिन में बहुत जादा profit कमा भी लेते हो, तो आप उससे अमीर नहीं बन जाओगे, और अगर आप ये thinking रखते हो, कि आपको intraday trading में कभी loss हो गई नहीं, तो आपकी ये गलत फैमी तो time के साथ दूर होई जाएगी, और जिस दिन आपका एक बड़ा loss होगा, तो आपके सारे चोटे मोटे profits एक ही loss में खतम हो जाएंगे, और कुछ सालों बाद आपको realize होगा, कि इतना time और energy waste करने के बाद भी आप कुछ खास करी नहीं पाए, अगर आप investing के साथ trading कर रहे हो, तो वो अलग बात है, लेकिन अगर आप investing छोड़ कर trading कर रहे हो, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, और लोगों की तीसरी बड़ी गलती ये होती है, कि जब वो stock market की थोड़ी बहुत knowledge गेन कर लेते हैं, और थोड़े बहुत profit कमाने के बाद वो लोग इतने जाधा over confident हो जाते हैं, तो उन्हें ऐसा लगने लग जाता है, कि अब तो अपनी stock market का भगवान है, और वो जाधा profit कमाने के लिए loan ले लेते हैं, वो लोग reward के बारे में तो सोच लेते हैं, लेकिन risk को ignore कर देते हैं, अगर आप loan लेकर invest करते हो, और आपको profit हो भी जाता है, तो आपको बहुत जाधा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क इस वज़े से उसे suicide करना पड़ा, जैसे Livermore अपनी young age में ही एक बहुत professional trader बन चुका था, और 30 साल की उमर तक उसकी net worth 100 million dollar हो चुकी थी, और उसने अपनी life का सबसे बड़ा profit कमाया था, 1929 के the great depression में, क्योंकि उसने market में short selling की थी, इसलिए उसने एक ही दिन में 3 billion dollar का profit कमाया, और उसका नाम world के richest person में count होने लगा, लेकिन इस सब के बाद उसका confidence इतना जादा बढ़ चुका था, कि वो जादा से जादा bank से loan लेकर trading करने लगा, और जब कुछ सालों बाद उसे losses होने शुरू हुए, तो उसने अपनी सारी wealth तो गवाई दी, लेकिन उसके पर करजा इत इसके बारे में हम किसी और वीडियो में एकदम detail में बात करेंगे, फिलाल अभी आप सिर्फ इतना याद रखो, कि ये एक very high risky and very high rewarding trading है, इसमें आप कुछी मिंटों में बहुत बड़ा profit कमा भी सकते हो, लेकिन इसमें आपका पुरा का पुरा पैसा कब डूप जाएगा, आ और एक retail investor की stock market में कुछ misconceptions होती हैं, और वो misconceptions भी मैं आपको in short बता देता हूँ, लोगों की एक बहुत बड़ी गलत फैमी होती है, कि जिस company का share price जादा है, और उसका PE ratio जादा है, तो वो share महगा है, लेकिन कैसे किसी share का PE ratio हाई होते हुए भी, वो share undervalued हो सकता है, वो मैंने इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से explain किया है, और लोग ये सोचते हैं कि जिस company का share price बहुत जादा बढ़ जाता है, उस share के future में grow होने के chances कम हो जाते हैं, जिसका मतलब साफ है कि लोग business नहीं, बलकि सिर्फ price पर focus करते हैं, लेकिन अगर कोई business future में grow होने की potential रखता है, लेकिन आज इसका share price कहा है, आप अच्छे से जानते हो, लेकिन अभी भी इस business में इतनी potential है, कि ये आने वाले time में अच्छे rate से grow हो सकता है, मैं आपको ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप महेंगे shares में invest करना start कर दो, मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाता हूँ कि आपको किसी company क उसके price से नहीं, बलकि valuation से judge करना चाहिए, और price and valuation दोनों अलग चीज़े हैं, valuation के बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे, और retail investors के दिमाग में ये बहुत अच्छे से bet चाती है, जब किसी share का price कम हो जाए तो उसे खरीद लो, और आपको YouTube पर बहुत सी ऐसी वीडियो जाएंगी, जो आपको बताएंगे कि ये share अपने 52 week low पर trade हो रहा है, और इस company का share price अल्रेडी बहुत जादा कम हो चुका है, तो इसलिए अब इसका share price यहां से उपर ही जाएगा, और आप ऐसे ही किसी और के कहने पर अपना पैसा किसी ऐसे stock में invest कर देते हो, जो रोज नए low बनाते जा रहा है, और आप ये सोच रहे हो कि ये share price एक दिन उपर जाएगा ही, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि जिस share में आप invest कर रहे हो, वो कभी दुबारा उपर जाए ही ना, इसलिए अगर आप किसी business को लेकर confident नहीं हो, तो फिर चाहें आपको इस company का share price कितना भी सस्ता क्यों ना मिले, आपको उसमें invest नहीं करना चाहिए, तो अगर आप stock market को लेकर इन में से कोई भी misconception रखते हो, तो उसे अपने दिमाग से निकाल दो, जब भी आप किसी company में invest करते हो, तो आपका कुछ basic fundamentals को analyze करना बहुत ज़रूरी है, for example, जिस company में भी आप invest करना चाहते हो, उसका return on equity and return on capital employed पिछले 5 सालों में at least 20% का होना चाहिए, अगर उस company का return on equity and return on capital employed अच्छा है, इसका मतलब है कि वो company cash को सही से utilize कर पा रही है, और उस company पर करजा कम से कम होना चाहिए, इसके लिए आप debt to equity ratio का use कर सकते हो, जिस company में भी आप invest करना चाहते हो, उसका debt to equity ratio content कुछ है, तो वो है उसकी sales growth और profit growth, जिस company को भी आपने choose किया है, make sure उसकी sales growth पिछले 3 सालों में minimum 10% के CAGR से grow हुई हो, और उसकी profit growth भी पिछले 3 सालों में कम से कम 15% तो होनी ही चाहिए, और आप जिस company के भी fundamentals चेक कर रहे हो, make sure आप उसकी same industry की company के साथ compare करो, कहीं ऐसा ना ह कि आप एक NBFC company में invest करना चाते हो, और आप उसे compare FMCG company के साथ कर रहे हो, let's say आपको एक अच्छी company मिल जाती है, लेकिन उस company को सही valuation पर खरीदना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप एक अच्छे business को बहुत महेंगे price पर खरीद लोगे, तो आप future में बहुत कम profit कम आपा और उनका PEG ratio एक से कम होता है, तो ऐसी companies undervalued होती है, PE ratio का मतलब होता है PE ratio divided by earnings growth, अगर उस company का PE ratio एक से कम है, तो इसका मतलब उस company में earnings growth जादा होने के बावजूद भी, वो company सस्ते valuation पर available है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप blindly ऐसी company में invest कर दो, तो यह companies undervalued इसलिए हो और किसी company में invest करने का यही सही time होता है, लेकिन उससे पहले आपको यह check करना चाहिए, कि उस company में आखिर ऐसा है क्या, कि लोग उस company के लिए optimistic नहीं है, और अपनी खुद की research के बाद अगर आपको लगता है कि उस business में इतनी potential है, कि आने वाले time में वो अच्छे rate से grow हो सकत है, तो आप definitely ऐसी company में एक बड़ा amount invest कर सकते हो, और अगर आप सही निकले, तो ऐसी companies आपको multi bagger returns दे सकती है, और ऐसी सिर्फ एक ही company काफी है, आपको एक बड़ी wealth create करके देने के लिए, लेकिन जब तक आपको किसी undervalued company में कोई खास growth potential ना दिखे, अब तक आपको ऐसी company स दूरी रहना चाहिए, और जब आपको एक अच्छी company मिल जाती है, जिसके fundamentals strong है, और उस company में काफी potential है, कि वो future में grow हो सकती है, इसके बाद सब कुछ depend करता है, उस company के management पर, क्योंकि अगर उसका management ही fraud है, और उसे अपने business पर भरोसा नहीं है, तो फिर चाहें उस company के fundamentals कितने भी strong क्यों ना हो, ऐसी company में invest करना बहुत risky हो सकता है, तो आप कुछ parameters को analyze करके, उस management की quality को check कर सकते हो, जैसे उस company की promoter holding, जिस company में भी आप invest करना चाहते हो, उसकी promoter holding 35% से जाधा होनी चाहिए, कुछ rare cases में 35% से कम भी हो सकती है, लेकिन majority companies में promoter holding 35% से जाधा होनी चाहिए अगर promoters holding 35% से कम है, तो इसका मतलब company के promoters कोई उस business पर confidence नहीं है, और जब promoters कोई अपनी company पर भरोसा नहीं है, तो भला आप ऐसी company में इतने confidence के साथ कैसे invest कर सकते हो, अगर promoters उस company में अपना stake increase कर रहे हैं, तो ये एक positive signage, जो दर्शाता है कि promoters उस company के future को लेके काफी confident ह लेकिन just discount, अगर promoters holding continuously कम होती जा रही है, तो या तो वो company कोई बड़ी problem face कर रही है, या फिर future में face करने वाली है, अगर promoters holding 1-2% से कम हुई है, तो इसमें कोई बड़ा issue नहीं है, हो सकता है promoters ने business purposes के लिए अपना stake sell किया हो, लेकिन अगर promoters holding एक बहुत बड़े ratio के साथ और काफी speed से कम हो रही है, तो आपको ऐसी companies की अच्छे से research करनी चाहिए, कहीं ऐसा ना हो, जिस company से promoter exit हो रहे हूँ, आप ऐसी company में invest कर दो, और आपको pledge promoter holding भी check करनी चाहिए, pledge promoter holding का मतलब होता है, कि promoters ने अपने कितने shares गिरवी रखे हैं, सबसे बड़ा negative point तो यही है कि promoters को fund raise करने के लिए अपने shares को गिरवी रखना पड़ रहा है, और promoters ऐसा तभी करते हैं, जब कोई भी उन्हें loan देने के लिए तैयार नहीं होता, तो उनके पास अपने shares को गिरवी रखने के अलाबा और कोई option नहीं होता, अगर आप किसी ऐसी company में invest कर भी रहे हो, तो उसकी pledge promoter holding 10% से जाधा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर pledge promoters holding बहुत जाधा होगी, तो ऐसी company को market volatility के time काफी problems face करनी पड़ सकती है, और dividends भी company के management को परखने के लिए काफी important data है, company जो भी profit कमाती है, उस profit पर shareholders का पूरा पूरा हग होता है, इसलिए company के लिए बहुत important है कि वो उस profit को अपने shareholders के साथ भी share करे, अगर company कोई dividends पे नहीं कर रही है, या फिर वो बहुत ही कम dividends पे कर रही है, तो इसका मतलब उस company का management growth पर focus कर रहा है, लेकिन dividends पे ना करने के बदले में, उस company का share price बढ़ना चाहिए, लेकिन अगर कोई company ना तो dividends पे कर रही है, और ना ही उसका share price बढ़ रहा है, तो इसके दो reasons हो सकते हैं, या तो उस company का management उन profits को सही से utilize नहीं कर पा रहा है, या फिर उन्हें अपने shareholders से कोई मतलब ही नहीं है, इस सब के अलावा return on equity आपको management की efficiency के बारे में बताता है, जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि 20% का return on equity काफी अच्छा होता है, लेकिन किसी भी हाल में return on equity 15% से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि return on equity अगर 15% से कम है, तो इसका मतलब उस company का management, shareholders के पैसे को सही से utilize नहीं कर पा रहा है, अगर आप return on equity को in-depth analyze करना चाते हो, तो आप इस वीडियो को देख सकते हो, और सबसे last है कि आखिर उन्हें sell कब करना चाहिए, तो जब आपको लगे कि जिन shares में आपने invest कर रखा है, और market आपको उससे अच्छी opportunities दे रहा है, तो ऐसे time पे आप अपने shares को sell करके, उन अच्छी opportunities के और move कर सकते हो, in case अगर आपको लगे कि आपका investment decision wrong था, तो उस case में भी आप अपने stocks को sell कर सकते हो, जिस company में आपने invest किया था, अगर उसके fundamentals और management change हो चुका है, और आप उसके management को लेकर doubtful हो, तो आपको ऐसी companies के shares sell कर देने चाहिए, लेकिन अच्छे से analysis करने के बाद, लेकिन अगर सब कुछ ठीक चल रहा है, और आपको लगता है, कि आपको अपनी investment से investment से निकाल लेना चाहिए, और बाकी पैसा आपको invested रहने देना चाहिए, ताकि आप time के साथ साथ compounding की help से और जादा अमीर होते जाओ, तो दोस्तों ये थे इस book के कुछ important lessons, अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो, तो इसे like करो, और मेरे इस channel को भी subscribe कर सकते हो, ऐसे ही educational videos और देखने के लिए, thanks for watching this video and bye